आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ से अब सोयाबीन की। सोयाबीन का यहाँ पे दिसंबर वादा देख रहे हैं 5911 पर कारोबार कर रहा है 6055 का हाई लगा चुका है। हम देख रहे हैं कि सोयाबीन की कीमतों में अचानक से शानदार बढ़त बनती नजर आई है। जो सोयाबीन इक्यावन सौ बावन सौ तक भी नीचे गिरती नजर आई थी, बुआई के समय जो 11000 पर थी, 12000 तक के भी लेवल्स देखने को मिले थे और फिर वो एकदम से धड़ाम होके आधे से भी कम में जाती नजर आई थी कीमतें इसकी। अब वही सोयाबीन एक बार फिर से तेजी की ओर जाती नजर आ रही है। हालाँकि जो लेवल्स हैं बुआई के समय वाले देखने को नहीं मिल रहे हैं 11000 12000 वाले, लेकिन जो लेवल्स हैं अभी भी उनमें तेजी देखने को मिल रही है। आपको बता दें कि सोयाबीन की कीमतों में जो तेजी बनी है उसके कुछ मुख्य कारण हैं, उन पर एक नजर डाल लेते हैं। सबसे पहला तो ये कि इंटरनेशनल मार्केट के अंदर, अंतर्राष्ट्रीय बाजार के अंदर सोयाबीन की जो डिमांड है और जो कीमतें हैं और जो मांग है वो बढ़ चुकी है, जिसका असर सोयाबीन की कीमतों पर डोमेस्टिकली हम भारत में देख रहे हैं। दूसरा, भारत के अंदर भी सोयाबीन की जो मांग है वो निरंतर लगातार बनी हुई है बावजूद आवकों के। आवकों का प्रेशर भी हमने Mandi पर आते हुए देखा, लेकिन सोयाबीन हाथों हाथ बिक गई, बची नहीं। ऐसा नहीं हुआ कि सोयाबीन कई दिनों तक Mandi प्रांगण में पड़ी रही है और उसका कोई खरीदार देखने को नहीं मिला है। सोयाबीन की डिमांड है, अच्छी खासी है और इसी को देखते हुए किसानों ने सोयाबीन को होल्ड भी करना शुरू कर दिया है, जिससे कि उन्हें अच्छा मुनाफा मिल सके। क्योंकि किसानों का कहना है कि शुरुआत में सरकार ने जो सोयाबीन को लेकर सोया खली का आयात करने का फैसला लिया था वो किसानों के साथ नाइंसाफी थी, ऐसा किसानों का कहना है। और दूसरा, इस बार सोयाबीन की जो फसलें हैं बड़े पैमाने पर खराब भी होती नजर आई हैं, जिसका असर साफ-साफ सोयाबीन की कीमतों पर अब हम पड़ता हुआ भी देख रहे हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोयाबीन की डिमांड तेज होना, भारतीय बाजार में सोयाबीन की डिमांड तेज होना, सोयाबीन प्लांटों से और तेल मिलों से सोयाबीन की मांग निरंतर बने रहना और ब्राजील और अर्जेंटीना जैसे देशों में जो सोयाबीन के बड़े उत्पादक और निर्यात देशों में से एक हैं, वहां पर सोयाबीन का जो उत्पादन है कम होने के खबरों के चलते और अमेरिका में भी जो मुख्य उत्पादक राज्य हैं सोयाबीन के, वहां भी उम्मीद से कम ही सोयाबीन की सोयाबीन के उत्पादन का अनुमान लगाया जा रहा है। तो इन सभी आंकड़ों के चलते, खबरों के चलते, फैक्ट्स और फिगर्स के चलते वर्तमान में भारतीय सोयाबीन की कीमतों में तेजी बनती नजर आ रही है। और जो किसानों ने अब सोयाबीन को स्टॉक करना, होल्ड करना शुरू कर दिया है, क्योंकि किसानों को काफी ज्यादा नुकसान उठाना पड़ा है इस बार सोयाबीन की कीमतों के लिए, क्योंकि किसानों ने महँगा बीज खरीदकर सोयाबीन की बुआई की थी और उसकी लागत निकालने के लिए किसान अब सोयाबीन को होल्ड करके चल रहे हैं। क्योंकि अगर सोयाबीन की जो आवकें हैं लगातार Mandi में अच्छी बनी रहती हैं, तो सोयाबीन का जो दाम है वो किसानों को नहीं मिल पाएगा। इसलिए किसानों ने अब सोयाबीन को होल्ड करके चलना शुरू कर दिया। ज़्यादातर किसान अब साल 2022 के मार्च अप्रैल तक ही अपनी सोयाबीन निकालेंगे, तो किसानों का अभी यही कहना है। और हो सकता है कि हम सोयाबीन की जो कीमतें हैं उनको और अच्छा उछलता हुआ भी देखें हाजिर और वायदा बाजारों के अंदर। वहीं अजय केडिया के मुताबिक सोयाबीन बासठ सौ से तिरसठ सौ का लेवल टच करती हुई नजर आ सकती है साल 2022 की शुरुआत में भी। तो ओवरऑल रुझान अभी हाल फिलहाल में साल 2021 के अंत तक और 2022 के स्टार्टिंग में अभी हाल फिलहाल में मीडियम टर्म की बात की जाए तो ठीक ठाक देखने को मिल रहा है। सोयाबीन के लिए हमने अपने चैनल्स पर काफ़ी सारे वीडियोस भी अपलोड की हुई हैं, विश्लेषण भी किया हुआ है, आप वो रिपोर्ट्स भी जाकर देख सकते हैं।